हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बनाने वाले हैं Gobi Manchurian. बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, आप एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना। और अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर सबसे पहले बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी ली हुई है, डेढ़ कप जितनी। हाँ, जो गोभी का फूल आता है उसमें भी बना सकते हैं, एक बार उसमें भी ज़रूर ट्राई करेंगे। आप कमेंट करके ज़रूर बताना अगर आप उसकी भी रेसिपी देखना चाहते हो तो। तो यहाँ पर मैंने तीन चम्मच जितना मैं कॉर्नफ्लोर डाला हुआ है और जितना हमने कॉर्नफ्लोर डाला हुआ है उतना ही हम मैदा डालेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी, हाफ चम्मच जितनी हल्दी डाली हुई है। फिर मैंने वन टीस्पून जितना लाल मिर्च पाउडर डाला हुआ है। फिर हम यहाँ पर वन हाफ टी स्पून जितना धनिया और वन टीस्पून जितना नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून जितना जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला हुआ है। तो इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। फिर हमको इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी करके डाल के एक, एक डो की तरह बना लेंगे। हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे इस तरीके से। ना ही हमें इसको ज़्यादा टाइट रखना है और ना ही ज़्यादा पतला, बल्कि एक मीडियम तरीके से हम इसका डो तैयार करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से। तो ये डो बनकर रेडी है। तो चलते हैं हम इसको तलने के लिए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर कढ़ाई को गरम कर लिया था तेल, तेल डाल के। तो यहाँ पर मैंने इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना के इस तरीके से तल लिए हैं। आप अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग बॉल्स बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़े बड़े ही बना लिए थे, बट आप ऐसा मत करना, छोटे-छोटे ही बनाना। अगर ज़्यादा बड़े बना देंगे तो उसमें मसाला अंदर तक नहीं पहुँच पाएगा। तो इसको हम डीप फ्राई करेंगे।
फिर हम यहाँ पर एक पैन को लेंगे, कढ़ाई को। कढ़ाई को गरम करने के बाद अच्छी तरीके से हमने यहाँ पर थोड़ी सब्ज़ियाँ ली हुई हैं, प्याज, शिमला मिर्च, प्याज की पत्ती और तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च। इसके बाद हम इसमें तेल डालकर अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे तेल को। इसके बाद हम वन टीस्पून जितना जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे। इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। फिर हमने यहाँ पर कटी हुई हरी मिर्च और शिमला मिर्च डालकर इसको भी अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हमने यहाँ पर प्याज को डाला हुआ है। हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हमने यहाँ पर अच्छी तरीके से इसको भून लेना है, फ्राई कर लेना है। इसको फ्राई करने के बाद हमने यहाँ पर रेड चिल्ली सॉस और चिल्ली सॉस और सोया सॉस वन टीस्पून, उसके बाद विनेगर भी वन टीस्पून ही डालेंगे। मैंने चारों चीज़ों को वन टीस्पून वन टीस्पून जितना ही डाला हुआ है। तो इसके बाद हम, मैंने यहाँ पर इसमें कॉर्नफ्लोर का घोल बना के एक चम्मच जितना कॉर्नफ्लोर लेके उसमें पानी को ऐड करके उसका घोल बना के इसमें डाल दिया था। तो मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और नमक हाफ़ टी स्पून जितना डाला हुआ है। तो इसको उस मिक्सचर को, उस घोल को इसमें डाल देंगे, कॉर्नफ्लोर के घोल को। इसमें डालने के बाद मैंने यहाँ पर नमक हाफ़ टी स्पून जितना डाला हुआ है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने जो बॉल्स तल के रखे हुए थे मंचूरियन बॉल्स, उसको इसमें डाल दिया है। अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेना है। अब यहाँ पर हम फ्लेम को बंद कर लेंगे, इसको ज़्यादा पकाना नहीं है। तो बनकर तैयार है हमारी गोभी मंचूरी, Gobi Manchurian. तो कम खर्च में आराम से तीन चार प्लेट आराम से बन सकते हैं। आप एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, बहुत टेस्टी बनी थी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।